वंदे मातरम कर्मचारी साथियों, विशेषकर ऐसे साथी जो चुनाव ड्यूटी करने जा रहे हैं, उनके लिए पिछले वीडियो में मैंने इंपॉर्टेंट जानकारी दी थी कि आदर्श मतदान कक्ष यानी जो आदर्श बूथ है उसका लेआउट किस तरीके से होगा, एजेंट्स और पी ओ वन टू थ्री या पी आर ओ की बैठने की सीटिंग अरेंजमेंट किस तरह की होनी चाहिए और इसके अलावा वोटिंग कंपार्टमेंट वो किस तरीके से होना चाहिए ताकि मतदान की गोपनीयता भंग नहीं हो। अब इसके बाद में उसी वीडियो में मैंने कहा था कि मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा कि मतदान अभिकर्ताओं के बैठने की व्यवस्था किस तरीके से होनी चाहिए, क्योंकि कई बार मतदान अभिकर्ता एक से ज़्यादा होते हैं और वो उनमें कन्फ्यूजन होता है कि वो कहेगा मैं पहले बैठूंगा, वो कहेगा मैं। उसके लिए चुनाव आयोग ने स्पष्ट निर्देश जारी किए हुए हैं, आपको उन निर्देशों के अनुसार ही उनको सीटिंग अरेंजमेंट के रूप में बैठाना है ताकि कहीं कोई कन्फ्यूजन नहीं रहे। तो पहले तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि मतदान अभिकर्ताओं के बैठने की क्या व्यवस्था है, उसके बाद में उनको जो पास दिए जाएंगे उस पास का आपको किस तरीके से रिकॉर्ड रखना है, और तीसरा जो पॉइंट इस वीडियो में अपन डिस्कस करेंगे वो है कि इनके जो नियुक्ति के जो फॉर्म है वो आपको किस तरीके से लेना है, फॉर्म भरा हुआ किस तरीके का होगा, पूरा फॉर्मेट आपको भरा हुआ मैं आपको बता दूंगा, कहाँ कहाँ एजेंट्स के साइन करवाने हैं, कैंडिडेट के या उनके जो चुनाव निर्वाचन जो एजेंट होते हैं उनके साइन आपको कहाँ मिलेंगे या उसको किस तरीके से आपको मिलान करना है, तो सारी जानकारी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं मतदाताओं के जो मतदान अभिकर्ता यानी एजेंट्स है, पोलिंग एजेंट्स है, उनके बैठने की व्यवस्था। तो मतदान बूथ पर चुनाव लड़ने वाले अभ्यर्थियों के लिए पोलिंग एजेंट तथा मतदान कर्मियों के बैठने की व्यवस्था इस प्रकार से हो कि वो मतदाता का चेहरा देख सके और आवश्यकता पड़ने पर उसकी पहचान को चुनौती दे सके। तो मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि जो भी पी ओ वन टू थ्री जो बैठेंगे उनके जब पीछे लगभग जो भी है एजेंट बैठेंगे तो जो भी वोटर आएगा पी ओ वन के पास में आएगा उसकी शक्ल पी ओ वन भी देख पाएगा और पीछे बैठे जो एजेंट्स है वो भी देख पाएंगे और उसी समय उसको चुनौती दे सकते हैं, क्योंकि बाद में चुनौती स्वीकार नहीं की जाएगी। अगला है कि पोलिंग एजेंट को यथासंभव मतदान अधिकारियों के पीछे की ओर बैठाया जाए। तो ये आदर्श जो लेआउट मैंने बताया था, मैं आपको दोबारा थोड़ा सा इसको बता दूं। आदर्श लेआउट में यहाँ से जैसे इस तरह का आदर्श लेआउट होगा तो यहाँ P O one two three बैठेंगे, इनके पीछे यहाँ एजेंट्स बैठेंगे। तो जो भी मतदाता यहाँ जैसे एक नंबर पे आएगा वो मतदाता यहाँ आकर के अपनी पहचान नाम वगैरह बोलेगा तो उसको पीछे बैठे जो एजेंट्स है वो आराम से पहचान सके, अगर कोई डाउट है तो उसको चुनौती दे सके। तो ये सारा काम है वो ईजिली हो जाए। तो एजेंट्स के बैठने की व्यवस्था यथासंभव जहाँ तक संभव हो ये बूथ जो है इनके जो मतलब पी ओ वन टू थ्री इनके पीछे ही हो, ताकि एकदम सही तरीके से जो भी मतदाता है उसकी पहचान वो स्थापित कर सके। अगला पॉइंट है कि मतदान मतदाता के मतदान कक्ष में प्रवेश से लेकर मतदान कक्ष छोड़ने तक की गतिविधि देख सके। तो उनकी व्यवस्था इस तरीके से होगी कि पूरा जो आ, कोई भी मतदाता आ रहा है वो क्या क्या काम कर रहा है, वोटिंग कंपार्टमेंट में जा रहा है, उसमें मतदान देकर वापस जा रहा है, उसकी सारी गतिविधि उसको देख सके। किंतु ये ध्यान रखना है कि वो अपना मत रिकॉर्ड करते हुए नहीं देख सके, यानी मतदान की गोपनीयता भंग नहीं होनी चाहिए। मतदान करते हुए मतदाता को न तो कोई पोलिंग पार्टी मेंबर देख सकता है न एजेंट देख सकता है, ये ध्यान रखना है। लेकिन बाकी की जो गतिविधियाँ वो कर रहा है वो सभी देख सकें और पीठासीन अधिकारी की मेज़ की समस्त क्रियाएं भी वो देख सके एजेंट को। तो एजेंट को इस तरीके से बैठेंगे जैसे मैंने आदर्श लेआउट में बताया, तो वो समस्त कमरे की जो भी गतिविधियाँ हैं वो देख सकेंगे। अब समस्या ये आती है कि कई बार एजेंट्स में बैठने के लिए थोड़ा सा होता है कि मैं आगे बैठूंगा, वो मैं बैठूंगा। तो इसके लिए आयोग ने अनुदेशों के अनुसार मतदान अभिकर्ताओं के बैठने की व्यवस्था के लिए एक प्राथमिकता का क्रम तय किया गया है कि सबसे पहले कौन बैठेगा, उसके बाद कौन बैठेगा। तो सबसे पहले जो राष्ट्रीय दलों के जो अभ्यर्थी है, मान्यता प्राप्त जो राष्ट्रीय दल है देश में, जो भी राष्ट्रीय दल मान्यता प्राप्त है, उनके जो भी अभ्यर्थी है, उनके जो एजेंट होंगे वो सबसे आगे बैठेंगे, सबसे पहले बैठेंगे। उसके बाद क्रमशः मान्यता प्राप्त राज्य स्तरीय दलों के जो अभ्यर्थी है उनके एजेंट बैठेंगे। उसके बाद तीसरे नंबर पे अन्य राज्यों में मान्यता प्राप्त, जैसे राजस्थान में मान्यता प्राप्त नहीं है लेकिन पड़ोसी राज्य गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, किसी भी राज्य में मान्यता प्राप्त कोई पार्टी है, उसका कोई कैंडिडेट खड़ा हुआ है तो उसका जो भी एजेंट होगा वो उस तीसरे नंबर पे या उसी क्रम में लगातार बैठेगा। तो अन्य राज्यों में मान्यता प्राप्त राज्य स्तरीय दलों के वह अभ्यर्थी जिन्हें अपने आरक्षित प्रतीकों को इस निर्वाचन में प्रयुक्त करने की अनुमति दी गई है वो बैठेंगे। इसके बाद में रजिस्ट्रीकृत गैर मान्यता प्राप्त दलों के अभ्यर्थी मतदान अभिकर्ता उनके बैठेंगे, यानी जो रजिस्ट्रीकृत है लेकिन मान्यता उनको नहीं दी हुई है, राज्य स्तरीय या राष्ट्रीय स्तरीय की मान्यता नहीं है, वो बैठेंगे। उसके बाद में जो भी है वो निर्दलीय कैंडिडेट जो भी खड़े हुए उनके एजेंट बैठेंगे। तो इस तरीके से क्रमशः सबसे पहले राष्ट्रीय स्तर पर जो भी मान्यता प्राप्त दल है उनके कैंडिडेट के एजेंट एजेंट बैठेंगे। उसके बाद में अपने राज्य में राज्य स्तरीय जो भी दल मान्यता प्राप्त है उनके कैंडिडेट के एजेंट, उसके बाद अन्य राज्यों में मान्यता प्राप्त दलों के, फिर जो गैर राष्ट्र मान्यता प्राप्त राष्ट्रीयकृत दलों के, और उसके बाद में निर्दलीय अभ्यर्थी है उनके मतदान अभिकर्ता बैठेंगे। तो इस प्रकार अगर आप बैठेंगे तो कहीं कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा। और दूसरा, कहीं कोई चुनाव आयोग के जो भी निर्देश है उनकी स्पष्ट पालना हो जाएगी। अब कुछ इंपॉर्टेंट ध्यान आपको ये रखना है कि मतदान केंद्र पर राजनीतिक दलों के नेताओं के फोटो, नारे प्रदर्शित नहीं हो और उन्हें मतदान समाप्त होने तक हटाए रखने की व्यवस्था की जाए और मतदान कक्ष के भीतर खाना पकाने या आग जलाने की अनुमति किसी भी तरीके से नहीं दी जाए। तो ये तो हो गया मतदान एजेंट्स के संबंध में। एक और इंपॉर्टेंट बात आपको बता दूं कि मतदान केंद्र पर कौन कौन प्रवेश कर सकता है। तो एक तो मतदान दल के सदस्य जो पोलिंग पार्टी के मेंबर है वो तो करेंगे ही, इसके अलावा प्रत्येक उम्मीदवार है वो कर सकता है। इसके अलावा चुनाव अभिकर्ता यानी जो कैंडिडेट का जो पोलिंग इलेक्शन एजेंट है वो, या प्रत्येक उम्मीदवार की जो भी एक एक मतदान अभिकर्ता जो एजेंट होंगे जिनको आप सुबह अलाउ करेंगे वो उसमें जा सकते हैं। या आयोग द्वारा अधिकृत व्यक्ति या मीडिया कोई भी है तो जिसके पास पास हो चुनाव आयोग का। इसके अलावा आयोग के द्वारा जो भी नियुक्त पर्यवेक्षक है वो मतदान कक्ष में आ सकता है। इसके अलावा कोई महिला है उसके गोद में अगर बच्चा है, छोटा सा बच्चा है और वो बच्चा माँ के बिना नहीं रह सकता तो उसको आप अलाउ कर सकते हैं। इसके अलावा अंधे और शिथिलांग मतदाता है उनका कोई सहयोगी है तो वो आ सकता है अठारह साल के ऊपर का, लेकिन वो एक मतदाता के साथ में सिर्फ एक बार ही आएगा, ये विशेष ध्यान रखना है। और पीठासीन अधिकारी द्वारा पहचान के लिए कोई नियुक्त व्यक्ति, यानी कहीं जैसे मान लो कोई महिला है उसकी पहचान के लिए कोई किसी पीठासीन अधिकारी है, किसी सरकारी कर्मचारी जैसे ए एन एम या कोई महिला पुलिस अधिकारी वगैरह जिनको पहचान के लिए अगर बुलाए तो वो व्यक्ति है उस समय पर बूथ में आ सकता है। इसके अलावा इन के अलावा अन्य कोई भी व्यक्ति है वो बूथ में नहीं आ सकता। वोटर है वो वो मतदान करने के लिए आ सकता है, लेकिन अन्य जो बार बार है वो वो भी नहीं आएगा, ये विशेष ध्यान रखना है। अब जो बात कर रहे थे कि जो भरे हुए प्रपत्र के बारे में कि पोलिंग एजेंट्स को किस तरीके का प्रवेश पत्र का लेखा है वो रखा जाएगा। तो जैसे जो भी पोलिंग एजेंट होंगे उनको कितने एजेंट है उनके अनुसार आपको उनको पास जारी करना है। पास आपको मिलेंगे जिस पे मतदाता एजेंट लिखा हुआ होगा। प्रत्येक जो कैंडिडेट है वो एक मतदाता अभिकर्ता और उसके उसके अलावा रिलीविंग एजेंट भी नियुक्त कर सकता है, तो उसके संबंध में अलग से जानकारी देंगे। तो आप जैसे मान लो जितने भी पोलिंग एजेंट है वो कितने पोलिंग एजेंट है उनको किस तरीके से आपको प्रवेश पत्र जारी करना है। तो सबसे पहले तो पोलिंग एजेंट को जारी किए जाने वाले पास का जो लेखा किस तरीके से रखना है, लोकसभा विधानसभा क्षेत्र का नाम आ जाएगा, मतदान केंद्र का नाम आ जाएगा। अब चुनाव सामग्री के साथ कुल कितने प्रवेश आपको ये मिले हैं, पास मिले हैं, तो आपको संख्या लिखनी है। निर्वाचन लड़ने वाले जो भी उम्मीदवार है उनकी संख्या आपको यहाँ लिखनी है। इसके अलावा कितने एजेंट्स मौजूद है उन एजेंट्स को आपको पास जारी करना है, तो उन एजेंट की संख्या यहाँ लिख जाएगी। उसके बाद में उम्मीदवार का नाम हो जाएगा, क्या प्रवेश पत्र जारी किया गया, तो आपको जो भी उम्मीदवार है उनको प्रवेश पत्र जारी करना है। उनके बाद में मतदान अभिकर्ता या सहायक अभिकर्ता के हस्ताक्षर आपको करवाना है, जिस जिसको प्रवेश पत्र जारी किया जाता है उनको। और उसके बाद में ये जो अनप्रयुक्त है वो आपको यहाँ लिखेंगे और यहाँ पीठासीन अधिकारी के साइन हो जाएंगे। तो ये तो हो गया कि पोलिंग जो पास है वो आपको किस तरीके से काम में लेने। सॉरी, दूसरा इंपॉर्टेंट जानकारी मैं आपको दे रहा था कि ये पास तो आपके हो गए, उसके बाद में उनकी जो पोलिंग की नियुक्ति की जो फॉर्मेट है वो आपको किस तरीके से काम में लेना है या कौन कौन से फॉर्मेट होंगे। तो अब जैसे यहाँ इस तरीके से जो एजेंट्स नियुक्ति का जो फॉर्मेट है वो किस तरीके होगा, प्रारूप दस है वो एजेंट नियुक्ति जो मतदान अभिकर्ता की नियुक्ति के लिए है। अब इसमें आपको विधानसभा लोकसभा जो भी क्षेत्र उसका नाम वगैरह लिखना है। अब यहाँ आपको जो फॉर्मेट एक मिलेगा जो मतदान अभिकर्ता वो लेकर के आएगा, वो उसमें मैं अभ्यर्थी यानी यहाँ तो अभ्यर्थी का नाम आ जाएगा या उसके निर्वाचन या तो निर्वाचन अभिकर्ता का नाम, पहले तो कैंडिडेट का नाम आ जाएगा या उसके अभिकर्ता का नाम आ जाएगा, दोनों में से जो भी नाम होगा। उसके बाद में ऊपर वर्णित निर्वाचन में से अभ्यर्थी हूँ, अगर अभ्यर्थी खुद है तो अभ्यर्थी है और नहीं है तो निर्वाचन अभिकर्ता है। कई बार कैंडिडेट खुद एजेंट्स के लिए साइन करके उनको जारी करते हैं, कई बार उनके निर्वाचन अभिकर्ता जो होते हैं, बहुत बड़ा क्षेत्र होता है खास करके लोकसभा क्षेत्र में, तो उनके निर्वाचन एजेंट होते हैं वो पास जारी करते हैं या एजेंट्स को नियुक्त करते हैं। तो निर्वाचन अभिकर्ता है तो उसका नाम आ जाएगा या तो द्वारा यानी उस किसको एजेंट नियुक्त करा है उस एजेंट का नाम आ जाएगा। तो यहाँ जो नाम है वो पोलिंग एजेंट का नाम आ जाएगा। ये जो फॉर्मेट है ये एक नमूना फॉर्मेट है, आपको समझाने के लिए है कि जैसे यहाँ है एजेंट का नाम आपको लिखना है, पोलिंग एजेंट का नाम, यहाँ या तो उम्मीदवार का नाम आ जाएगा या निर्वाचन अभिकर्ता का नाम आ जाएगा, जो भी नाम होगा वो आप देख लें। उसके बाद में आपको साइन वहाँ कहाँ से करने हैं उसके चेक करने, ये फॉर्म आपके पास भरा हुआ आएगा जिसमें लिखा हुआ होगा कि मतदान केंद्र संख्या के लिए नियुक्त स्थान, जो मतदान केंद्र का आपके नाम आ जाएगा, स्थान वगैरह आ जाएगा, और यहाँ अभ्यर्थी या निर्वाचन अभिकर्ता के हस्ताक्षर होंगे, वो हस्ताक्षर वो कैंडिडेट है वो करवा के लाएगा। लेकिन ये कहाँ से मिलेंगे ये आपको मैं आपको बता दूं कि जैसे ही आप मतदान सामग्री लेंगे उसके साथ में आपको जो भी एजेंट्स, निर्वाचन एजेंट या कैंडिडेट है, उनके हस्ताक्षर युक्त एक पूरा पेज मिलेगा या एक लिस्ट मिलेगी, जिसमें जो भी कैंडिडेट होंगे वो या उनके निर्वाचन अभिकर्ता है उनके साइन और नाम होंगे और उस साइन से आपको ये साइन जो एजेंट करवा के लाएगा उससे आपको मिलान करना है। ये जो है उससे आपको मिलान करना है कि वास्तव में उसी व्यक्ति ने साइन किए। उसके बाद में यहाँ मतदान अभिकर्ता के साइन होंगे। अब मतदान अभिकर्ता के साइन है वो आपको अपने सामने करवाने हैं। अब जैसे एक तो यहाँ साइन होंगे, इसके बाद में कि पीठासीन अधिकारी के समक्ष हस्ताक्षरित की जाने वाली मतदान अभिकर्ता की घोषणा। अब इसमें यह है कि मैं एतद द्वारा घोषणा करता हूँ कि ऊपर वर्णित निर्वाचन में लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा एक सौ अट्ठाईस जो मैंने पढ़ ली है और मुझे पढ़कर सुना दी गई है, मैं निश्चित कोई बात नहीं करूँगा। और इस तरीके से ये तारीख है और यहाँ साइन है और यहाँ मतदान एजेंट के साइन हो जाएंगे और पीठासीन अधिकारी के साइन हो जाएंगे और मैं ऐसे अभिकर्ता के रूप में कार्य करने के लिए सहमत हूँ। और उसके बाद में यहाँ जो नीचे है कि मतदान की गोपनीयता भंग बनाए रखने के लिए उसको पाबंद करना है, उसको ये सुनाना है कि उसको किसी भी तरीके से गोपनीयता भंग नहीं करनी और पोलिंग एजेंट का जो हस्ताक्षर है वो अपने सामने कराएं। यहाँ जैसे जो हस्ताक्षर है वो आपको सामने करवाना है। अगर मान लो कोई एजेंट साइन कर करवा के ले आता है तो आपको दोबारा उसके साइन उसके पास में ही आप करवा लें और उसका मिलान कर लें। जैसे इसमें है कि यदि पहले से किया हुआ है तो उसके बगल में पुनः उसके हस्ताक्षर करवा लें और आप आश्वस्त हो जाएं कि वही मतदान अभिकर्ता है। उसके अलावा मतदान अभिकर्ता को आपको जब पास जारी करेंगे उसको कहना है कि उसका आईडी प्रूफ होना चाहिए, वो अपना आईडी प्रूफ हमेशा पास में रखेगा। आपके द्वारा दिया गया जो पास है वो भी अपने बैज है, एक तरह से जो पोलिंग एजेंट का जो बैज है वो भी अपने सीने पे या अपने लगा के रखेगा ताकि कोई भी बाहर से अधिकारी वगैरह आए तो उसको देख सके कि ये पोलिंग एजेंट है। और अगर वो मान लो बाहर जाता है तो उसको क्या क्या ध्यान रखना है या पोलिंग एजेंट्स के क्या क्या कर्तव्य होंगे, वो किसी भी स्थिति में जो उसके पास जो वोटर लिस्ट की कॉपी होगी वो लेकर के बाहर नहीं जा सकता, न ही वो किसी लिखित पर्ची में किसी सूचना को जो इतने वोट वोट दिए, किस किस कैंडिडेट ने वोट नहीं दिए वगैरह, इस तरह का कोई भी सूचना है वो बाहर नहीं भेजा जा सकता। अगर वो बाहर जाता है तो या तो जो अपनी कॉपी होगी वो उसके रिलीविंग एजेंट को दे करके जाएगा, या इस संबंध में जो पीआरओ है उनको अपनी जो भी कॉपी है वोटर लिस्ट की जो कॉपी है वो सौंप के जाएगा। वो वोटर लिस्ट की कॉपी मतदान केंद्र से बाहर नहीं ले जा सकता। इसके संबंध में मैं अलग से पूरी जानकारी आपको दे दूंगा कि एजेंट्स के क्या क्या कर्तव्य होंगे, क्या क्या आपको क्या क्या ध्यान रखना है, वो सारी जानकारी है। तो ये जो इम्पोर्टेंट था कि एजेंट्स के संबंध में एजेंट की नियुक्ति का किस तरीके से आपको फॉर्मेट आएगा। तो एजेंट है इस तरह का फॉर्मेट आपके प्रारूप दस आपके पास में लेकर आएंगे और लेकर के आने के बाद में उसमें यहाँ अभ्यर्थी या उसके निर्वाचन अभिकर्ता का नाम होगा, यहाँ एजेंट का नाम होगा, ये विशेष ध्यान रखना है। और यहाँ निर्वाचन या अभी अभ्यर्थी जो कैंडिडेट या निर्वाचन अभिकर्ता उसका जो पोलिंग एजेंट है, इलेक्शन एजेंट है, उसके साइन होंगे। वो साइन आपको मिलान करने हैं जो आपके साथ में सामग्री के साथ में एक साइन की जो लिस्ट दी हुई होगी कैंडिडेट्स की, वो उससे आपको मिलान करने हैं।
और उसके बाद में यहाँ मतदान अभिकर्ता के साइन होंगे और नीचे जो मतदान अभिकर्ता के साइन है वो आपको अपने सामने करवाने हैं। अगर वो साइन करके ले आता है तो आपको दोबारा उसके साइन पास में करवा लेने हैं। यहाँ उसकी तारीख वगैरह है वो आपको नोट करवानी है। तो इस तरीके से ये पूरा फॉर्मेट था। तो इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया कि एक तो आपको एजेंट्स के संबंध में क्या क्या ध्यान रखना है, एजेंट्स को सीटिंग अरेंजमेंट किस तरीके से होगा, उसके अलावा जो भी उनको पास है वो जारी करेंगे तो पास का आपको लेखा रखना है किस तरीके से। और तीसरा जो इम्पोर्टेंट जानकारी थी कि मतदाता जो एजेंट है उनकी नियुक्ति के फॉर्म है आपको किस तरीके से लेने हैं, चेक करने हैं, कहाँ उनको साइन करवाने हैं, ये सारी जानकारी मैंने आपको बता दी। इस संबंध में चुनाव से संबंधित में मैंने प्रत्येक टॉपिक पे वीडियो बना रखे हैं, चाहे पीआरओ के कर्तव्य हो, पीओ वन टू थ्री इनके क्या क्या कर्तव्य रहेंगे, पीओ डायरी है, पीआरओ डायरी जो किस तरीके से भरेंगे, उसमें कौन कौन से कॉलम होते हैं, तो लाइव भरा हुआ भी मैंने बता दिया है। अन्य भी जो भी पीठासीन अधिकारी की रिपोर्ट जो इस बार नवाचार है, जिसमें एक दो तीन चार पाँच जो अलग अलग फॉर्म है वो आपको किस तरीके से पढ़ना, उसका भी मैंने लाइव प्रोसेस करके बता दिया है। तो सारी वीडियो आपको टेलीग्राम इसके चैनल पे मिल जाएगी। इसके अलावा मेरे टेलीग्राम चैनल पे भी आपको सभी वीडियो के लिंक मिल जाएंगे। तो और टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो प्रत्येक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो जो भी मैं पीडीएफ या कोई भी सामग्री किसी भी टॉपिक से संबंधित आपको बताता हूँ, उसके पीडीएफ है जहाँ तक हो सकती है मैं टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर देता हूँ। तो अगर आपको आवश्यकता हो तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें ताकि आपको जो भी सूचना है वो मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।